IPL 2023 में मैच नमबर 31 वानखेड के मैदान पर मुंबा इंडियन्स और पंजाब किंग्स के बीच खेला गया इस मुगाबले की बात करें तो दोनों टीमों के कप्तान टॉस करने के लिए उतरे मुंबाई के कप्तान ने टॉस जीत कर पहले गेंद बाजी का निन्ने किया इंडियन्स के युवा तेज गेंद बाज और सचीन तेंदुलकर के बेटे अरजुन तेंदुलकर चर्चा में आ गई दरहसल आपको बता दें कि अरजुन तेंदुलकर ने इस मुकाबले में तीन ओवर डाले इस दोरान उन्होंने रन तो काफी खर्च के लेकिन एक विकेट भी चड़काया और एक विकेट अतना शांदार रहा कि अरजुन तेंदुलकर की चर्चा इस वक्ता सब जगे हो रही है दरहसल आपको बता दें कि पंजाब किंग्स के बलेबास प्रप सिम्रन सिंग बलेबाजी कर रहे थे पारी का सात्वा ओवर चल रहा था अरजुन तेंदुलकर के हातों में गेंद थी अरजुन तेंदुलकर अब तक अपना एक ओवर डाल चुके थे इस दोनान उन्होंने अपने दूसरे ओवर में प्रप सिम्रन सिंग को एक सटीक योरकर फेकी योरकर इतने कमाल की थी कि गेंद सीधा जूतो पर जाकर लगी प्रप सिम्रन सिंग के जूतो पर लगी गेंद यानि की सीधा विकिट को हिट कर रही थी इतनी शानदार यॉरकर के साथ प्रभ सिमरंथ सिंग का विकेट अर्जुन तेंदुलकर ने लिया ठरड अमपायर की और इशारा किया गया अल्टर हेज में देखा गया कि गेन सीधा विकेट को लग रही है और स्टम को हिट हो रही है और ये विकेट है अरजुन तेंदुलकर की शानदार गेंद बाजी के बाद कप्तान रोही शर्मा ने उनकी गेंद बाजी को सरहा है और साथ ही उनकी तारीवी की मैदान पर उनकी पीट थप थपाई की आपने वाकई कमाल कर दिया है इसके लावा महा मौझूद तमाम खिला सचिन तेंदुलकर के बेटे अरजुन तेंदुलकर भी अपने परिवार को नाम रोशन करते हैं इस सटी क्योंकर और साथ ही शांदार गिंध बाजीक लेकर आपकी जो कुछ राय है कमेंट करके जरूर बताएं इस वीडियो को लाइक शेर और चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें नमस्कार